Technical analysis में आपको सबसे पहले सीखना पड़ता है ट्रेंड। Trend Identify करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और उसी में लोग मात खा जाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है कि अप ट्रेंड चल रहा है या डाउन ट्रेंड चल रहा है। और अप ट्रेंड चल रहा है तो वो डाउन की ट्रेड ले लेते हैं या डाउन ट्रेंड चल रहा है वो अप की ट्रेड लेते हैं, और साइडवेज चल रहा है तो वो लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि अब ऊपर जाएगा। सो देखिए, इसको Identify करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और इस वीडियो में आपको मैं ए टू जेड बताऊंगा कि ट्रेंड को Identify आपको किस प्रकार से करना। तो पहला ट्रेंड होता है हमारा अप ट्रेंड। अप ट्रेंड नाम से ही पता चल रहा है कि मार्केट हमारा ऊपर की ओर जा रहा है। सो आप देख सकते हो जब मार्केट अप ट्रेंड पर हो तो किस प्रकार से फॉर्म होता है। तो मार्केट फॉर्म होता है हायर हाई और नीचे हायर लो बनाते हुए इस प्रकार से मार्केट फॉर्म होता है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि हायर हाई आपको किस प्रकार से डालने हैं। जैसे मार्केट ऊपर की ओर गया सो ये हाई जा रहा है एंड यहाँ पर जब मार्केट एक बैक ले इसके बाद इस हाई को ब्रेक कर दे, सो यहाँ पर बनता है हायर हाई एंड जब इसको ब्रेक हो जाता है तो इसको बोलते हैं हायर लो। इस प्रकार से मार्केट जब अप ट्रेंड पर होता है तो हायर हाई बनाते हुए मार्केट ऊपर की ओर जाता है। एंड दूसरा होता है हमारा down trend. So down trend में आपको पता ही चल रहा है कि नीचे की ओर मार्केट आ रहा है। इस ट्रेंड पर आपको सेल करना है। आप चाहे इंडियन मार्केट करते हो या फॉरेक्स मार्केट करते हो या क्रिप्टो मार्केट, आप सेल का ही सोचना है। सो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मार्केट लोअर लो बनाते हुए फॉर्म हो रहा है। जैसे मार्केट एक नीचे की ओर इम्पल्स है, इसके बाद जब करेक्शन होता है भी बहुत ऊपर की ओर जाता है, तो यहाँ पर जो रिटेलर होते हैं उनको लगता है कि यहाँ पर मार्केट अब अप ट्रेंड की ओर शिफ्ट हो गया है, बट क्या करता है उनको एसएल खाते हुए फिर से नीचे की ओर चला जाता है। तो इसको बोलते हैं लोअर लो एंड इसके ऊपर वाले पोर्शन को बोलते हैं लोअर हाई। तीसरा ट्रेंड हमारा होता है साइडवेज ट्रेंड। साइडवेज जब मार्केट चल रहा हो तो आपको कुछ नहीं करना है, ना आपको सेल करना है ना आपको बाइंग करना है, क्योंकि मार्केट टोटली साइडवेज है और ये लोगों के स्टॉप लॉस ही का रखा रहा है। सो यहाँ पर साइडवेज किस प्रकार से होता है, मार्केट एक चैनल पर फॉर्म होता है, मतलब एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच पर ही जाता है। सो यहाँ पर एक वीडियो आपको आ रही होगी आई बटन पे एंड मैंने उस पर बताया कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस प्रकार से आपको ड्रॉ करने हैं। सो आप उसको देख सकते हो। अब जैसे यहाँ पर मैं बता दूं कि देख सकते हो यहाँ पर एक सपोर्ट है एंड ऊपर एक रेजिस्टेंस है एंड मार्केट इसी पर एक चैनल बनाते हुए इस प्रकार से फॉर्म हो रहा है और ये होता रहेगा। जब तक मार्केट इस चैनल को ब्रेक नहीं करेगा तब तक आपको ऊपर की एंट्री नहीं देखनी है, या जब तक ये नीचे की ओर ब्रेक नहीं करेगा तब तक आपको सेल की एंट्री नहीं देखनी है। अब ये तो हो गई हमारी बेसिक बात कि अप ट्रेंड होता है, एक डाउन ट्रेंड होता है एंड एक साइडवेज ट्रेंड होता है। लेकिन आपको इसको रियल मार्केट में किस प्रकार से देखना है ये अब आप देख लीजिए कि यहाँ पर मैंने गोल्ड का चार्ट ओपन कर लिया है एंड मैंने वन आवर का चार्ट फ्रेम ओपन किया है। सो ट्रेंड को हर टाइम वन आवर पे या फोर आवर पे या वन डे पे ही इसको एनालिसिस करना है, क्योंकि इसमें आप ट्रैप नहीं होगे। अगर पाँच मिनट एक मिनट के हिसाब से आप ट्रेंड देखोगे तो उस पर आप ट्रैप ही होगे। ये मेरी पर्सनल आपको एक सलाह है। सो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने गोल्ड का चार्ट ओपन कर लिया है और ये वन आवर का चार्ट फ्रेम है। अब जैसे यहाँ पर ये रिसेंटली ही मार्केट है, आप देख सकते हो। सो यहाँ पर मार्केट एंड है। अब आपको क्या करना है, एक आपको इस वाली लाइन को ले लेना है। अब ये कहाँ से मिलेगी, जब आप पेंसिल की ओर जाओगे तो आपको नीचे की ओर जाओगे तो आपको Trend line करके मिल जाएगा। तो ये पहली ही है Trend line करके। ओके, सो आपको क्या करना है, जब मार्केट नीचे की ओर आए एंड फिर से ऊपर जाए तो उसको आपको लो पॉइंट को यहाँ पर ले लेना है एंड इसको अगले लो तक ले जाना है इस प्रकार से। एंड इसको अब आपको बढ़ा देना है, इसके लो को बढ़ाते हुए। एंड अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर मार्केट टोटली ऊपर की ओर जा रहा था, बट यहाँ से एक बहुत बड़ी फॉल आई। लेकिन ये यहीं से ऊपर क्यों गई, क्योंकि एक Trend line थी यहाँ पर जिसने इसको रेस्पेक्ट दी एंड यहाँ पर समथिंग 200 पॉइंट दिए मार्केट ने। आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर एक नीचे Trend line खींची थी, सो लेकिन वो बहुत नीचे थी, मार्केट ऊपर जाता फिर वो नीचे आता तो बहुत ज्यादा वेट करना पड़ता आपको। तो आपको फिर से एक न्यू Trend line को ड्रॉ कर लेना है। आप देख सकते हो एक लो पॉइंट है, इसको मैंने ऊपर की ओर गया, भी आपकी कोई ग्रीन कैंडल लास्ट में बने बिग दे के एंड उसके बाद टू कैंडल बन जाए तो उधर आपका कंफर्म हो जाता है कि ये एक लो के लिए जा रहा है। इसके बाद आपको क्या करना है, जब इसका ये ब्रेक हो जाए, मतलब इसका जो हाई पॉइंट था ये ब्रेक हो जाए, तो यहाँ पर ये सीधे यहाँ पर ब्रेक हुआ, इसके बाद फिर से टू कैंडल यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुआ एंड इसके बाद आप देख सकते हो फिर से ऊपर चला गया। सो आपको क्या करना है, दो लो को आपको मिला देना है। देख सकते हो यहाँ पर मार्केट ने एक हमको ट्रेड भी दी, इस Trend line को रिस्पेक्ट दिया। अब आपको कैसे ट्रेड करनी है ये भी आपको मैं बता देता हूँ। सो देखिए यहाँ पर आपको एक बड़े टाइम फ्रेम पर एक Trend line को ड्रॉ कर लेना है। जब मार्केट उस Trend line को टच करे बड़े टाइम फ्रेम पर तो आपको शिफ्ट हो जाना है छोटे टाइम फ्रेम पर पांच मिनट पर। आपको एक कैंडल देखनी है जो अपोजिट कैंडल बने, मतलब मार्केट जब टच करने आएगा तो एक रेड कैंडल का पेयर बन कर आएगा और एक मार्केट पर जब Trend line पर टच करेगी वो कैंडल तो वो ग्रीन बन जाए बिग देख के। सो आप देख सकते हो सेम यहाँ पर एक कंडीशन आई, यहाँ पर आप देख सकते हो एक बिग भी आई, Trend line को टच भी किया। सो आपको जस्ट क्या करना है, इसके अप से एंट्री ले लेनी है, आपको अप से एंट्री ले लेनी है और स्टॉप लॉस रखना है इस Trend line के आपका थोड़ा सा नीचे की ओर यहाँ पर। अब आप देख सकते हो आराम से आपने कितना अच्छा कैप्चरिंग किया यहाँ पे। यहाँ पर मैंने जीबीपी यूएसडी का फॉरेक्स पेयर है, इसको मैंने ओपन कर लिया। अब मैं यहाँ पर डाउन ट्रेंड की बात करने वाला हूँ, तो मैंने वन आवर का एक जीबीपी का चार्ट ओपन कर लिया है। हाई या इस हाई से मैं यहाँ पर ड्रॉ करूंगा तो आप देख सकते हो ये वाला हाई है, इसको मैं ड्रॉ करूंगा। पर मैंने एक डाउन ट्रेंड पर एक Trend line को मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब मार्केट जब भी इस Trend line को टच करे आपको शिफ्ट हो जाना है लोअर टाइम फ्रेम पर। अब बात करूं मैं साइडवेज मार्केट की, तो मैंने पहले ही बताया था कि ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस पर हमारा चैनल टाइप में फॉर्म होता है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट और रेजिस्टेंस पर ही आप देख सकते हो जस्ट इस जगह पे हमारा एक सपोर्ट है, हमारा ये हमारा रेजिस्टेंस हो गया। सो आप देख सकते हो टोटली मार्केट इस जगह पर इस रेंज पर साइडवेज है। अब यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं बनेगी, स्मॉल टाइम फ्रेम पर जरूर कोई ट्रेंड चलेगा, बट बिग टाइम फ्रेम पर, यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर आपको एक चैनल पर ही फॉर्म होगी। स्कैल्प के लिए आप जरूर पंद्रह मिनट पर भी Trend line को देख सकते हो, लेकिन पांच मिनट में Trend line को ना देखना। मिनिमम अगर आप बात करें तो पंद्रह मिनट पर आप देख सकते हो। जब मार्केट साइड बेस हो, आपको छोटा मोटा ट्रेड लेना हो तब पंद्रह मिनट पर Trend line को फाइंड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर भी पंद्रह मिनट पर एक Trend line फाइंड हो रहा होगा। जब Trend line ब्रेक हो जाए तब आप यहाँ पर जस्ट अपोजिट की एंट्री ले सकते हो। Trend line ब्रेक होते ही आपको रिटेस्ट पर एंट्री लेनी है। रिटेस्ट क्या होता है, जब उस Trend line का ब्रेकआउट हो जाए एक बड़ी कैंडल से एंड उसके बाद रिटेस्ट होने उसी Trend line के इक्वल आए, तब उधर से आपको एक लॉन्ग की या यहाँ उधर आपको शॉर्ट की एंट्री को बना लेना है। बात करें इंडिकेटर के साथ आपको किस प्रकार से देखना है कि Trend line कैसा चल रहा है, आपको यहाँ पर एक इंडिकेटर को सिलेक्ट कर लेना है, सर्च पर डाल देना है यहाँ पर इंडिकेटर की ईएमए। ईएमए आप जैसे ही डालोगे तो यहाँ पर आ जाएगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल से, इसको आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपके चार्ट पर लाइन आ जाएगी। इसकी सेटिंग्स पे आपको जाना है
200। यहाँ पर जैसे ही इस ईएमए की मार्केट नीचे अगर ट्रेड कर रहा है, मार्केट एक डाउन ट्रेंड पर है। अगर इस ईएमए के मार्केट ऊपर ट्रेंड कर रहा है तो मार्केट एक अप ट्रेंड पर है। सिर्फ आपको ट्रेंड को फॉलो करना है, क्योंकि कहते हैं ना ट्रेंड is friend. आप जब तक ट्रेंड को फ्रेंड नहीं बनाओगे, ट्रेंड के हिसाब से नहीं चलोगे, आप प्रॉफिटेबल हो ही नहीं सकते। तो गाइज आपको इस वीडियो पर Trend Identify करना आ गया होगा। सो जाके जरूर बैक टेस्टिंग करें, ईएमए का यूज करें, हायर हाई हायर लो देखें कहाँ पर बन रहा है। जब मार्केट का हायर हाई ब्रेक हो जाए तो लो कंफर्म होता है। सो टू कैंडल रिट्रेसमेंट के बाद आपका कंफर्म हो जाता है कि ये हाई है। तो इस प्रकार से आपको Trend Identify करना है और ट्रेंड के साथ आपको ट्रेड लेनी है। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ताकि इसी प्रकार की कमाल कमाल की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सो दोस्तों मिलता है अगले वीडियो में।